अस्सलाम वालेकुम dear students, Aga Khan University Karachi में वाक़ प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटी है और इसे पाकिस्तानी और मुख्तलिफ इंटरनेशनल रैंकिंग्स में पाकिस्तान की number one medical university consider किया जाता है। अब Aga Khan University में वैसे तो एमबीबीएस का प्रोग्राम ऑफर होता है, इसके अलावा यहाँ पर नर्सिंग करवाई जाती है, फिर एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम होता है डेंटल हाइजीन में, इसके अलावा post R N B S nursing का प्रोग्राम भी करवाया जाता है और इन सब के एडमिशन जो है वो अलग से होते हैं। एमबीबीएस के में एडमिशन के लिए तो Aga Khan University का अपना अलग से एंट्री टेस्ट भी कंडक्ट होता है, लेकिन पिछले साल Aga Khan University ने ये किया कि इन प्रोग्राम्स के अलावा कुछ एडिशनल बी एस फोर ईयर के प्रोग्राम्स भी लॉन्च किए और पिछले साल यानी 2023 के सेशन में इन प्रोग्राम्स में Aga Khan University की तरफ से एडमिशन जनवरी फरवरी में किए गए थे और अप्लाई करने की डेडलाइन मार्च में थी, लेकिन इस साल दो तीन माह पहले ही एडमिशन ओपन कर दिए गए हैं और Aga Khan University की तरफ से इन प्रोग्राम्स के एडमिशन का एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वेबसाइट से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट कर दी गई है और आज की वीडियो में Aga Khan University की तरफ से जो ये B S four year programs offer किए जा रहे हैं तो इनमें एडमिशन के हवाले से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो सबसे पहले तो Aga Khan University की तरफ से जारी होने वाले नोटिफिकेशन को देखें तो यहाँ पर आर्ट्स एंड साइंसेज के अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स के एडमिशन ओपन कर दिए गए हैं और ऑफर होने वाले फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम्स में शामिल हैं B S Asian and Middle Eastern studies, social development studies, B S philosophy, politics and economics और B S human and environmental biology. अब ये चारों प्रोग्राम्स ही कुछ इस किस्म के हैं कि जिनसे मुतल्लिक आपने पहले शायद कभी नहीं सुना होगा या इस टाइटल के साथ बी एस फोर ईयर का प्रोग्राम पाकिस्तान में कोई दूसरी यूनिवर्सिटी ऑफर नहीं करती होगी, लेकिन चूंकि ये प्रोग्राम्स Aga Khan University की तरफ से ऑफर किए जा रहे हैं तो इनकी वैल्यू अपनी जगह पर डेफिनेटली है और Aga Khan University जैसे इदारे से अगर आप फोर ईयर बी एस का प्रोग्राम इनमें से किसी भी डिसिप्लिन में कर लेते हैं तो आप अपने लिए एक अच्छे प्रोफेशनल कैरियर की तवक्को रख सकते हैं। और Aga Khan University की ऑफिशियल वेबसाइट के इस पेज पर बी एस प्रोग्राम्स के एडमिशन के हवाले से तमाम ज़रूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है और AKU की faculty of arts and sciences के इन चार अंडर ग्रेजुएट बी एस प्रोग्राम्स में एडमिशन ऑफर किए जा रहे हैं, जिसमें अप्लाई करने की आखिरी तारीख पंद्रह दिसंबर है। और इन प्रोग्राम्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देखें तो इनमें अप्लाई करने के लिए किसी भी किस्म की स्पेसिफिक बैकग्राउंड रिक्वायर नहीं है। आपने किसी भी किस्म का इंटरमीडिएट किया हुआ है, यानी एफ एस सी है, I C S, I com, F A या ए लेवल्स में किसी भी सब्जेक्ट्स के साथ आपने अपनी इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्व ईयर एजुकेशन कंप्लीट की है तो ऐसे केस में आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ताहम यह ज़रूरी है कि पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम के तहत कैंडिडेट के मैट्रिक में कम अज़ कम सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स हों और इंग्लिश में मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स होने लाजमी हैं। और इसी तरीके से एच एस एस सी यानी इंटरमीडिएट लेवल पर भी कैंडिडेट के मिनिमम सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स हों और इंग्लिश के सब्जेक्ट में कम अज़ कम सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स हासिल किए हों। इसके अलावा ऐसे स्टूडेंट जिनका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है और वो करंटली सेकंड ईयर में पढ़ रहे हैं तो ये स्टूडेंट्स भी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी आगे चलकर जब हम इसका मुकम्मल एडमिशन शेड्यूल देखेंगे तो इसका जो एंट्री टेस्ट है वो दो माह बाद कंडक्ट होगा और इसकी जो क्लासेज हैं वो स्टार्ट होंगी सितंबर दो हज़ार चौबीस में, which means कि तब तक आपका सेकंड ईयर का जो है वो रिजल्ट वगैरह भी आ चुका होगा। तो ये ऐसे तमाम स्टूडेंट्स के लिए भी है जो करंटली सेकंड ईयर में हैं या जिन्होंने इंटरमीडिएट कंप्लीट कर लिया हुआ है, तो दोनों ही एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और Aga Khan University के एडमिशन प्रोसेस को देखें तो स्टेज वन में कैंडिडेट्स ने अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी होती है और इसके बाद कैंडिडेट्स ने Aga Khan University का एडमिशन टेस्ट क्वालिफाई करना होता है। इसके बाद शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को इंटरव्यू में अपीयर होना होगा और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को एक अदद रेफरेंस लेटर, इसके अलावा ऑफिशियल मार्कशीट या रिजल्ट शीट सबमिट करनी होती है और एक पर्सनल स्टेटमेंट भी लिखनी होती है। और इसके बाद फिर फाइनल सिलेक्शन में होता यह है कि कैंडिडेट्स की ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखा जाता है, जिसमें comprehensive review of scholastic achievements, scholastic achievement से मुराद मैट्रिक और इंटरमीडिएट के मार्क्स हैं, फिर इंटरव्यू इवैल्यूएशंस और other attributes assessed through documents provided. तो इन सब के थ्रू स्टूडेंट्स की असेसमेंट की जाती है और फिर उन्हें ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखते हुए फाइनल सिलेक्शन यानी एडमिशन ऑफर किया जाता है। और Aga Khan University की तरफ से ऑफर होने वाले बीएस प्रोग्राम्स के फीस स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ एडमिशन के टाइम कैंडिडेट्स को वन टाइम एडमिशन फी एटी थाउजेंड रुपीज़ पे करनी होगी। इसके अलावा ग्रेजुएशन फ़ी पच्चीस हज़ार रुपये, फिजिकल एग्जामिनेशन फ़ी सत्रह हज़ार रुपये और सिक्योरिटी डिपॉजिट तेरह हज़ार रुपये है। और ये जो फीस है ये आपने सिर्फ एक बार ही एडमिशन के टाइम पे करनी है, जबकि बाकी जो फ़ी है ये एनुअल बेसिस पर है, जिसमें स्टूडेंट एक्टिविटी फ़ी चार हज़ार रुपये है, स्टूडेंट हेल्थ फीस तेईस हज़ार रुपये, जबकि एक साल की ट्यूशन फीस उन्नीस लाख तीस हज़ार रुपये होगी। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स हॉस्टल की फैसिलिटी अवेल करना चाहेंगे तो उनकी मंथली हॉस्टल फीस तैंतीस हज़ार रुपये होगी। अब Aga Khan University चूंकि एक प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटी है और यहाँ पाकिस्तान में सबसे महंगा तरीन एम बी बी एस का प्रोग्राम ऑफर किया जाता है, तो इसी तरीके से जो ये बी एस के प्रोग्राम्स हैं तो इनकी फीस भी काफ़ी ज़्यादा है, यानी एक साल की अगर आप रफली देखें तो ये ऑलमोस्ट बीस लाख रुपये फीस बन जाती है। लेकिन जो स्टूडेंट्स ये फीस स्ट्रक्चर अफोर्ड नहीं भी कर सकते तो उनके लिए Aga Khan University की तरफ से मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स और फाइनेंशियल असिस्टेंस के प्रोग्राम्स भी ऑफर होते हैं, जैसे कि मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप ऑफर किए जाते हैं यहाँ पर, इसके साथ साथ नीड बेस्ड स्कॉलरशिप्स भी हैं। और इसके अलावा जो स्टूडेंट्स स्टूडेंट लोन लेना चाहते हो तो उनके लिए भी ये फैसिलिटी होती है कि यूनिवर्सिटी की तरफ से स्टूडेंट लोन प्रोवाइड कर दिया जाता है। और जैसे ही स्टूडेंट्स अपनी डिग्री कंप्लीट करते हैं उसके बाद वो जॉब वगैरह करते हैं तो अपनी जॉब में से फिर जो उन्हें सैलरी मिलती है उसमें से एक फिक्स्ड प्रोपोर्शन उन्हें यूनिवर्सिटी में रिटर्न करना होता है। तो ये एक एग्रीमेंट साइन हो जाता है जिसके थ्रू स्टूडेंट्स को लोन दे दिया जाता है। और इसके अलावा मेरिट बेस्ड और नीड बेस्ड स्कॉलरशिप्स इसके अलावा हैं। और इसी से मुतल्लिक यूनिवर्सिटी की तरफ से ये बताया गया है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट जो एडमिशन सिक्योर करने में कामयाब हो जाते हैं लेकिन वो यूनिवर्सिटी की फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे केस में यूनिवर्सिटी उन्हें हर किस्म की मुआवनत फराहम करती है। और इस वक्त भी अगर देखें तो Aga Khan University के तकरीबन फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट्स किसी न किसी किस्म की फाइनेंशियल असिस्टेंस अवेल कर रहे हैं। इसके बाद एडमिशन शेड्यूल की बात करें तो यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई करने की आखिरी तारीख पंद्रह दिसंबर है और यूनिवर्सिटी का एडमिशन टेस्ट चौबीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को कंडक्ट किया जाएगा। और यूनिवर्सिटी की तरफ से इन तमाम बीएस प्रोग्राम्स की क्लासेस का बाकायदा आगाज सितंबर 2024 में होगा। और यूनिवर्सिटी की तरफ से बीएस के प्रोग्राम्स का एडमिशन टेस्ट जो कि चौबीस फरवरी को कंडक्ट किया जाएगा, तो इसके टेस्ट सेंटर्स पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बनेंगे, जिनमें शामिल हैं चित्राल, गिलगित, कराची, लाहौर और इस्लामाबाद। इसके अलावा इंटरनेशनल वेन्यूज़ में भी मुख्तलिफ शहरों में Aga Khan University के एंट्री टेस्ट का सेंटर कायम किया जाएगा। तमाम स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के इस पेज से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करनी होगी और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऐसे स्टूडेंट जो पहली बार यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अप्लाई करेंगे तो उन्हें न्यू यूजर के बटन पर क्लिक करना होगा और यहाँ कैंडिडेट्स को तमाम नेसेसरी कॉलम फिल करने के बाद रजिस्टर के बटन पर क्लिक करना होगा और इसके बाद फिर आप अपनी step by step application complete करेंगे। और बीएस के प्रोग्राम्स में अप्लाई करने की प्रोसेसिंग फी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए सात हज़ार रुपये है और ये processing fee candidates fee voucher के थ्रू पे कर सकते हैं। इसके अलावा online payment through debit credit card भी पे की जा सकती है। और Aga Khan University के एडमिशंस के हवाले से किसी भी फर्दर इन्फॉर्मेशन या गाइडलाइंस के लिए आप दिए गए हेल्पलाइन नंबर या ईमेल आईडी के थ्रू यूनिवर्सिटी से डायरेक्ट राब्ता कर सकते हैं।